स्टार्ट करते हैं। ठीक है, तो आज हम लोग टॉपिक देखने वाले हैं, उसका नाम है Radius Ratio। ठीक है, बहुत आसान टॉपिक है, बस एक बार देखते चलो। ठीक है, इस टॉपिक को समझने के लिए इंपॉर्टेंट तरीका ये है कि हम इसके पॉइंटर्स लिखते चलें, इसका मीनिंग क्या है, इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स क्या हैं, वो लाइन से लिखते चलते हैं। ठीक है, तो उसमें हेडिंग डाल लेना Radius Ratio के बाद some important points, some important points. ठीक है, ऑलराइट, तो शीतल आप भी आ चुके हो, नाइस, बढ़िया। ओके, तो अब स्टार्ट करते हैं। तो सम इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपके हैं। पहला लिखना इसमें, ये जो Radius Ratio आप निकालते हो ये सिर्फ आप आयनिक कंपाउंड्स के लिए निकालते हो। सो आप लिखोगे they are only for ionic compounds. ठीक है, अच्छा वीडियो एकदम क्लियर दिख रही है कि नहीं मुझे बता दो। वीडियो क्लियर हो और ऑडियो मेरी एकदम क्लियर हो, अगर क्लियर है तो मुझे बता दो, देन हम स्टार्ट करते हैं। और इसमें जो आयनिक कंपाउंड्स के एग्जाम्पल हैं वो आप लिख लो। आयनिक कंपाउंड्स का मतलब हो गया, यहाँ पर हम स्टडी करेंगे about NaCl, KCl, zinc sulphide and CaF2। ठीक है, चलो सेकेंड पॉइंट आपका रहेगा इसमें इटसेल्फ Radius Ratio का। अब यहाँ देखेंगे Radius Ratio होता क्या है। Radius Ratio, Radius Ratio को रिप्रेजेंट करते हैं इस तरीके से, आर देन स्मॉल आर। ठीक है, and this is the ratio of, this is a ratio of cation radius. Alright, सब क्लियर है तो बढ़िया। हाँ, तो this is the ratio of cation radius to to anion radius, anion radius. ठीक है, बैकग्राउंड से लाइन्स हटा देता हूँ, अब क्लियर दिखेगा आपको। तो बात समझ में आ रही है क्या बोल रहा हूँ मैं? आपका जो आयनिक कंपाउंड्स हैं उस हर एक आयनिक कंपाउंड के अंदर क्या होगा सोच के देखो। आयनिक कंपाउंड्स के अंदर होंगे आपके कैटायंस, यानी कि positively charge particles, and एनायंस, यानी कि नेगेटिवली चार्ज्ड पार्टिकल्स। ये दो पार्ट्स होते हैं, ये इतनी चीज़ आप लोगों को क्लियर है। अब यहाँ से आपको ये समझना है कि इन सब की अपनी इंडिविजुअल रेडियसेस भी होंगी। कैटायन, मैंने आपको कल की क्लास में बताया था कि एनायन का जो साइज़ होता है, का साइज़ जो होता है वो लार्ज होता है, जिसकी वजह से ये कॉन्स्टिट्यूटिंग पार्टिकल्स यानी कि ये आपके लेटिसेस बनाने में हेल्प करते हैं। एंड कैटायंस जो होते हैं उनका साइज़ स्मॉल होता है, जिसकी वजह से वो वॉइड्स फिल करते हैं। ये चीज़ समझे, उसी को आज थोड़ा डिस्कस करेंगे। अच्छा, ये जो Radius Ratio होता है इसको बोलते हैं ratio of cation radius to the anionic radius, ठीक है। एंड इसको एक तरीके से और से लिख सकते हो आप दैट आर सी यानी कि radius of cation divided by R A, ठीक है। ये एक फैला, ये आपका काइंड ऑफ फॉर्मूला हो जाएगा। अच्छा, अब जो थर्ड पॉइंट आप इसमें लिखोगे, थर्ड पॉइंट वो होगा कि अगर कैटायनिक रेडियस, कैटायनिक रेडियस मतलब आर सी, अगर कैटायनिक रेडियस की वैल्यू ज़्यादा होती है, सोच के देखो ये क्या होता था, यहाँ से आपने क्या फॉर्मूला निकाला था, यहाँ से आपने फॉर्मूला निकाला था कि radius ratio is equals to R C over R A. तो यहाँ से आपको समझ में आता है कि जो Radius Ratio है that is directly proportional to R C. So if I am saying that R C की वैल्यू बढ़ रही है, दैट मीन्स कि मेरी Radius Ratio की वैल्यू भी इंक्रीज करेगी, ये मीनिंग है इसका, ठीक है, ओके। तो यहाँ से आपको एक चीज़ और ध्यान रखनी है, ये तो आपका थर्ड पॉइंट हो गया कि with increase in the radius of cation there will be increment in radius ratio. अच्छा, एक फोर्थ पॉइंट और लिख लो इसमें कि radius of anion is much greater than radius of cation. ये मैंने कल भी बताया था कि एक एनायन का रेडियस ज़्यादा होता है कैटायन से, ठीक है। अच्छा, इसके बाद फिफ्थ पॉइंट, इसको लिख लो पहले, इसमें स्क्रॉल का ऑप्शन नहीं, मुझे नेक्स्ट पेज पे आना पड़ेगा। यस, इसको लिख लो पहले पूरा। जूम, जूम का ऑप्शन इसमें होगा, हाँ। अभी इस स्लाइड को लिख लो, मैं नेक्स्ट स्लाइड को मैं जूम, जूम इन करके आपको पढ़ा दूँगा, डोंट वरी, ठीक है। हाँ। अभी इस वाली स्लाइड को इस तरीके से लिख लो।
ठीक है, अब नेक्स्ट उस पर आते हैं। चलो, तो ये बस पॉइंट्स लिखना है, ज़्यादा उसकी टेंशन मतलब चौथा पॉइंट हो गया, फिफ्थ पॉइंट लिखो। इसको पहले ही जूम कर देता हूँ मैं, जूम क्या मैं थोड़ा बड़ा लिख देता हूँ तब भी काम हो जाएगा। ठीक है, फिफ्थ पॉइंट है आपका, फिफ्थ पॉइंट रहेगा आपका कि if if radius ratio is high, अगर Radius Ratio की वैल्यू आपकी हाई रहेगी then then stability then stability of ionic compound is high. ये चीज़ समझना है। अगर Radius Ratio की, की वैल्यू ज़्यादा आएगी तो स्टेबिलिटी भी ज़्यादा आएगी। ठीक है, ये दिमाग में डाल लो। क्या मतलब हुआ इसका कि if Radius Ratio की value is greater than stability, stability की वैल्यू भी ग्रेटर होगी। ठीक है, ये कंसेप्ट क्लियर है, कोई इशू नहीं है। इसमें स्टार लगा देना, ये काम आता है, ये डायरेक्टली आपके क्वेश्चंस आते हैं उसमें लिखना पड़ता है। अच्छा, सिक्स्थ, सिक्स्थ पॉइंट, अगर Radius Ratio की वैल्यू ज़्यादा है तो इसका मतलब है कि जो रेडियस ऑफ कैटायन होगा वो भी ज़्यादा होगा। बात समझ में आ रही है? अगर Radius Ratio की वैल्यू ज़्यादा है तो रेडियस ऑफ कैटायन भी ज़्यादा होगा और इसकी वजह से जो उसका कोऑर्डिनेशन नंबर होगा वो हाई आएगा। परेशान नहीं, ये मैं बताता हूँ कैसे होगा। जैसे मान लो, मान लो मैं अभी जितनी भी स्टडीज़ करूँगा वो करूँगा on the basis of cations. मैं ये सारी स्टडीज़ कैटायन के बेसिस में करूँगा। ठीक है, अच्छा, अब कैटायंस के बेसिस में अगर मुझे स्टडी करनी है तो उसका क्या मतलब है कि मैं हमेशा देखूँगा किसके पॉइंट ऑफ व्यू से, कैटायंस के, यानी कि कैटायनिक रेडियस के पॉइंट ऑफ व्यू से हर चीज़ को मैं स्टडी करने की कोशिश करूँगा। अच्छा, अगर मैं आपसे कहूँ कि मेरे पास एक कैटायन है जिसका साइज़ काफ़ी बड़ा है ऐसा, ठीक है, और आपके पास एनाइंस का साइज़ छोटा नहीं, मतलब कंपैरेटिवली यहाँ पर आपके एनाइंस रखे हैं, अगर आपको बस फोकस करना भी कैटाइंस पे, अगर कैटाइन का साइज़ बड़ा है देन इससे होगा ये कि ज़्यादा अमाउंट ऑफ एनाइंस इसके चारों तरफ आके चिपक जाएँगे। अभी साइज़ को कंपेयर बस कैटाइन को देख रहे हैं, ठीक है। अगर कैटाइन का जितना साइज़ बड़ा होगा उतना ज़्यादा उसका सरफेस एरिया होगा, उतने ही ज़्यादा एनाइंस उससे अटैच होंगे। बात समझ आ रही है? एनाइंस ये मैंने रेड कलर से शो किया, कैटाइन येलो कलर से। अच्छा, और अगर मेरा कैटाइन छोटा सा है, तो एनायंस कंपैरेटिवली उतने कम अटैक होंगे। जैसे एनायंस का साइज़ वही है, देखा इतने अटैच हो पा रहे हैं, ज़्यादा नहीं। मतलब कि जितना ज़्यादा सरफेस एरिया, यानी कि सरफेस एरिया जितना ज़्यादा होगा उतने ही ज़्यादा एनायंस विल बी अटैच्ड। ये कंसेप्ट समझ में आ रहा है? सोच के देखो क्या बता रहा हूँ मैं। अगर आपका कैटायन का रेडियस ज़्यादा है तो ज़्यादा आयंस अटैच होंगे, ज़्यादा आयंस अटैच होंगे दैट मीन्स ये कैटायन ज़्यादा पार्टिकल्स के संग कॉन्टैक्ट में है, दैट मीन्स इसका कोऑर्डिनेशन नंबर ज़्यादा आएगा। यही होता था कोऑर्डिनेशन नंबर, नेबरिंग में कितने एटम्स अटैच्ड हैं। So radius of cation, if it is more, then you will get more amount of coordination number, and which can also directly related be related to this Radius Ratio. कि अगर Radius Ratio ज़्यादा है तो उसकी वजह से आरसी की वैल्यू ज़्यादा आएगी, जिसकी वजह से कोऑर्डिनेशन नंबर ज़्यादा आएगा। ठीक है, अभी के लिए इसको लिख लो। ठीक है, तो आपने ये टोटल सिक्स पॉइंट्स देखे Radius Ratio. आपको Radius Ratio समझ में आना चाहिए, बस इंपॉर्टेंट वो है कि Radius Ratio होता है this R C over R A, Radius Ratio is R C over R A, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। ठीक है, बाकी ये चार पॉइंट्स और ये पाँच और छः, टोटल सिक्स पॉइंट्स आपके हैं जो इसके लिए इंपॉर्टेंट है, आपको बताया मैंने। अच्छा, इसके बाद, इसके बाद आप पढ़ते हो इसके अंदर एजम्पशंस। क्या पढ़ते हो? एजम्पशंस। हम किन एजम्पशंस को कंसिडर करके चलते हैं वो देखते हैं। ठीक है, एजम्पशंस में आप लोग क्या स्टडी करते हो? एजम्पशंस में आप स्टडी करते हो पॉइंट्स ऑफ, या आपका पॉइंट्स मतलब ये तीन चीज़ें बताऊंगा तो थ्री पॉइंट्स कह सकते हो आप। Three points of stability of ionic compound, ionic compound. ठीक है, अच्छा, इसमें जो फर्स्ट एजम्पशन देते हो वो होता है कि कैटायन एंड एनायन, इन दोनों को आप स्फेरिकल अज्यूम करते हो। Cation and anions are assumed, assumed to be spherical in shape, इनकी शेप स्फेरिकल होती है। And, and must be touching each other. हम ये अज्यूम करते हैं कि कैटायन और एनायन अगर प्रेजेंट है किसी लैटिस में तो वो दोनों के दोनों स्फेरिकल शेप के होंगे, प्लस वो एक दूसरे के कांटेक्ट में होंगे, ठीक है, सो टचिंग ईच अदर। चलो अब इसके बाद इसका सेकंड पॉइंट, सेकंड अजम्पशन देखते हैं। सेकंड अजम्पशन कहता है कि जो अब मैंने क्या बताया, कैटायन और एनायन कांटेक्ट में रहेंगे, लेकिन जो एनायंस होंगे इटसेल्फ वो एक दूसरे कांटेक्ट में नहीं होंगे। So anions generally will not, will not touch two other anions. ये कंसेप्ट ध्यान रखना है, ठीक है। एंड फाइनली थर्ड पॉइंट जो कि इम्पोर्टेंट है, ये है कि कैटायन मस्ट सराउंड या must be surrounded by maximum, maximum number of anions and vice versa. इसका रीज़न बस यही है कि अगर जैसे कैटायंस आपके प्रेजेंट हैं, कैटायन के अंदर क्या होता है, पॉजिटिव चार्ज, तो उसका पोटेंशियल पॉजिटिव होता है। पॉजिटिव चार्ज को न्यूट्रलाइज कौन कर सकता है, एक नेगेटिव चार्ज। तो कैटायन के आसपास जितने ज़्यादा नेगेटिव चार्ज हर एक कॉर्नर से उसको अटैक करे रहेंगे, उससे अटैच्ड रहेंगे, उसकी वजह से ओवरऑल सिस्टम की एनर्जी डिक्रीज हो जाती है। तो आप इसमें लिखते हो कि ऐसा क्यों होता है, बिकॉज या so that, so that energy decreases and, and stability increases. ठीक है, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। ठीक, आई थिंक ये चीज़ समझ में आ रही होगी। तो ये तीन अजम्पशंस होते हैं आपको याद रखने हैं। ये जो आज जो पढ़ा हूँ थोड़ा थ्योरेटिकल चल रहा है, अभी डेरिवेशन भी आएगा एक, तभी लिख लो उसका पहले। Radius Ratio के वो 6 पॉइंट्स, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, देन अजम्पशंस 3 जिनके बेसिस में आप आगे सब डिराइव करोगे। ठीक है, नेक्स्ट पेज पे आते हैं। आई होप ये लिख लिया होगा आपने।
ठीक है, इसके बाद हम स्टडी करते हैं, नॉर्मली देखते हैं कि ये चीज़ आपको पहले ही बता चुका हूँ कि अगर आपके पास एनायन है, क्या है एनायन, एनायन का जनरली साइज जो होता है वो लार्ज होता है, तो this is generally large size, ठीक है। एंड इसके ये जो एनायन होता है इसकी हेल्प से क्या होता है, इट मेक्स पैकिंग। जब आपने पैकिंग अभी तक पढ़ी है, जो पैकिंग में आप जो एटम्स डालते थे, जैसे मान लो आपको वन डायमेंशनल पैकिंग बनाई आपने ये, और फिर टू डायमेंशनल पैकिंग बनाई इस तरीके से, ये आपने अभी पढ़ा हुआ था कुछ दिन पहले। तो इसमें ये जो पार्टिकल्स होते थे, ये जो पार्टिकल्स थे ये वाले, जिनको हम एटम्स बोलते थे या कॉन्स्टिट्यूटिंग पार्टिकल्स बोलते थे, यही हैं आपके एनायंस, ठीक है। और इनके बीच में जो ये वॉइड होता था, जिसको मैं रेड से शो कर रहा हूँ, जो वॉइड होता था, वॉइड, ये ही है आपका, एक मिनट, हम्म, तो यही जो वॉइड होता था यही है आपके, इन वॉइड्स को कवर करते हैं आपके कैटायंस, ठीक है। तो एनायन होता है लार्ज साइज का, इसीलिए उनकी हेल्प से पार्टिकल्स बनते हैं या फिर वो part, as a particle use होते हैं इन फॉर्मेशन ऑफ लैटिसेस, ठीक है। तो इनकी हेल्प से आपको क्या मिलता है, इनकी हेल्प से आपको एफ सी सी मिलता है, फेस सेंटर्ड क्यूबिक, ठीक है, हेक्सागोनल क्लोज पैकिंग याद आ रहा है, and B C C body centred cubic close packing, ये सारे एनायंस की हेल्प से बनते हैं, ठीक है। एंड जो आपका कैटायन होता है, जो आपका कैटायन होता है, कैटायन, उसका साइज आपका स्मॉल रहता है, ठीक है, and they goes to voids, voids में जाके अपने आप को अटैच कर लेते हैं वो लोग। तो आप जब भी वॉइड्स की स्टडी करोगे तो आप कैटायन को ढूंढ, कैटायन की पोजीशन ढूंढोगे तो आपको पता चल जाएगा वो वॉइड में अंदर है और बाहर के पार्टिकल्स एनायन की जगह होंगे, ठीक है। चलो अब हमारा जो तरीका रहेगा रेडियस रेशियोज निकालने का, हमारा एम वही है Radius Ratio निकालना। तो Radius Ratio निकालने के लिए हम लोग क्या कोशिश क्या करेंगे, हम एक तरीका लगाएंगे जिसमें एनायन का साइज़ हम एज्यूम करेंगे कि फिक्स है, वो चेंज नहीं हो सकता, लेकिन कैटायन के साइज़ को बारी-बारी वेरी करते रहेंगे। पहले कैटायन के साइज़ को बहुत स्मॉल लेंगे, फिर कैटायन के साइज़ थोड़ा सा बड़ा लेंगे, फिर कैटायन साइज़ को और बड़ा लेंगे, फिर देखेंगे उससे क्या-क्या डिफरेंस बन रहा है टोटल कोऑर्डिनेशन में। अभी धीरे-धीरे देखेंगे, उसको लिख लो पहले। आपको इस वाली स्लाइड में क्या समझना है कि anion are having the large size, इससे पैकिंग होती है, और कौन-कौन सी पैकिंग कर चुका है, F C C, H C P and V C C. And जो कैटायंस होते हैं वो स्मॉल होते हैं, वो सीधे वॉइड में जाके घुस जाते हैं, ठीक है। आई होप ये समझ में आ रही है। अच्छा, अब नेक्स्ट पे आते हैं।
नेक्स्ट आपको समझना है ध्यान से कि आपको कैलकुलेट करना है radius ratio. So radius ratio calculation, ठीक है। आप पहले क्या करोगे, फर्स्ट केस में इसको लिख लो केस वन। पहले केस में क्या करोगे आप कि cation radius is very small, बहुत ही ज़्यादा स्मॉल ले लोगे, इट्स इतना स्मॉल लोगे कि वो एक डॉट की तरीके से होगा, स्मॉल डॉट, ठीक है। अच्छा, अगर स्मॉल डॉट है तो इसके साथ इसके कांटेक्ट में कितने कैटाइन्स आ पाएंगे, सोचो। ये आपका सॉरी एनाइन कितना, ये है आपका कैटाइन, ठीक है, इसको मैं लिख देता हूँ, this small dot is my cation. Cation किससे कांटेक्ट में रहता है, एनाइन के। तो एनाइन देखो इसका साइज अगर बड़ा होगा तो एक ऐसे ही इसका अटैचमेंट में आ जाएगा और एक ऐसे ही एक और इसमें यहाँ कहीं आ जाएगा, मान लो इस तरीके से आ रहा है, ठीक है, इस तरीके से। अब यहाँ क्या समझ में आ रहा है आपको, आप किसी भी तरीके से एक और एटम को यहाँ अटैच नहीं कर सकते। आपने ये अगर जैसे मान लो आपने कहा मैंने यहाँ लगा दिया या किसी तरीके से मैंने इसको अटैच भी कर दिया कैटाइन से, तो ऐसा नहीं हो पाएगा कि वो बाकी के एनाइन से कांटेक्ट में ना आए। आपको याद होगा कुछ देर पहले मैंने समझाया था यहाँ पर कि एनाइंस जनरली एनाइंस को टच नहीं करना होता है दूसरे एनाइन से, ठीक है, एनाइन दूसरे एनाइन से टच नहीं करेंगे। तो क्योंकि मैं नहीं चाहता कि दूसरे एनाइंस टच करें, तो द बेस्ट पॉसिबल वे जो आपको दिखेगा फॉर्मेशन का वो होगा लाइक दिस. इसको कहते हैं लीनियर, लीनियर ओरिएंटेशन, ठीक है, लीनियरली अटैचमेंट होगा कब, जब कैटाइन का साइज बहुत ही ज़्यादा स्मॉल है, ठीक है, जब आपका कैटाइन बहुत ही ज़्यादा लो है, कैटाइन का रेडियस बहुत ही ज़्यादा लो होगा आपका, उसकी वजह से Radius Ratio की जो वैल्यू होगी वो काफ़ी कम आएगी, बहुत कम आएगी, एंड जिसकी वजह से जो स्टेबिलिटी होगी उसकी वैल्यू भी बहुत डिक्रीज़ हो जाएगी, and of course coordination number तो आपका डिक्रीज़ हो ही गया है, बस दो ही एटम अटैच हो पा रहे हैं एक बार में, इतना छोटा पार्टिकल है वो, ठीक है। और इसकी वजह से आपको जो स्ट्रक्चर मिलेगा that will be linear structure, and इसकी स्टेबिलिटी बिल्कुल ज़्यादा नहीं होगी। पहला केस वन ये लिख लेना, ठीक है। अब इसके बाद आते हैं हम केस टू में।
ये केस वन हो गया आपका। कब क्या केस, केस वन क्या था, कैटायन की जो रेडियस है वो बहुत ही ज़्यादा कम है, तो ये केस बन रहा है। अब आप लोगे case two, case two, case two क्या कहेगा कि अब मैं जो कैटायन का साइज़ है, कैटायन साइज़, उसको थोड़ा इंक्रीज कर दूंगा, इंक्रीज लिटिल बिट, थोड़ा सा इंक्रीज कर दूंगा। इतना इंक्रीज करूंगा कि अब वो दो की जगह तीन एनायन से अटैच हो सके। मतलब जैसे मान लो कैटायन है मेरा सेंटर पे इस तरीके, थोड़ा साइज बढ़ गया, बढ़ गया इसका, तो जो इसका कैटायन होगा यानी कि एनायन जो होगा वो मान लो एक यहाँ अटैच हो गया, एक मान लो यहाँ अटैच हो गया और एक मान लो यहाँ अटैच हो गया। चौथा अगर डालने की कोशिश करूँगा तो वो बाकी के एनायन से टकरा जाएगा। मैं चाहता हूँ वो सिर्फ कैटायन से अटैच हो, एनायन से एक दूसरे से चिपके नहीं, ठीक है। इनका नाम, वाइट वाले का नाम है कैटायन, रेड वाले का नाम है एनायन। मेरा एम क्या था कि सारे एनायन कैटायन से चिपके रहेंगे लेकिन एनायन एक दूसरे से नहीं चिपकेंगे, तो उसका बेस्ट कंडीशन ये बन रहा है। ये कैटायन का मैंने एक ऐसा पर्टिकुलर साइज लिया है जिसमें सिर्फ तीन ही अटैच हो पाएंगे। अब ये जो साइज मैंने लिया है, this size, this size of cation in which only three anions can be attached, इसको बोलते हैं क्रिटिकल सिचुएशन या फिर क्रिटिकल कैटायनिक रेडियस। ये आपको किसी बुक में नहीं मिलेगा, ये वाले क्वेश्चंस आपके IIT एडवांस में आ चुका है, ठीक है। ये जब फर्दर स्टडीज़ करते हो तब ये टॉपिक्स आते हैं, आपके एडवांस में इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछ चुके हैं वो लोग। अभी मैं इस क्लास के लास्ट में क्वेश्चन कराऊंगा जो इसी पे डिपेंड है, जो IIT एडवांस में है आपके। तो इन कंसेप्ट्स को भले ही आपको लगे कि ये क्या हो रहा है, कैसी चीज़ें हैं, लिखते चलो, समझते चलो, ठीक है। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, यहाँ पर देखो कितने एटम्स अटैच्ड हैं, यहाँ पर कितने एटम्स अटैच्ड हैं, थ्री। इंपॉर्टेंट है क्या, थ्री, यानी इसका कोऑर्डिनेशन नंबर कितना होगा, थ्री। कैटायन से तीन अटैच हैं तो कोऑर्डिनेशन नंबर थ्री हो गया। अच्छा ध्यान से देखो, ये कुछ आपने स्ट्रक्चर पहले देखा हुआ नहीं लग रहा है, ये वही तो है कि मैंने तीन एटम्स यहाँ लगा रखे हैं, बीच में जो वॉइड बन रहा है इसको मैं क्या बोलता था, ट्राइगोनल वॉइड।
ट्राइगोनल वॉइड तो बोलता था। अगर इसके ऊपर मैं कोई और आइटम रख दूंगा तो टेट्रागोनल बनता था, टेट्राहीड्रल बनता था। बस अगर अकेले तीन रखे हुए हैं तो जो वॉइड्स को ट्राइगोनल वॉइड बोलते थे। दैट मीन्स केस टू में जो कैटायन है वो एक ट्राइगोनल वॉइड के अंदर रखा हुआ है। बात समझ में आ रही है? क्या हुआ? आ, केस टू में, केस टू में ये जो कैटायन है वो एक ट्राइगोनल वॉइड के अंदर रखा हुआ है। समझो बात को। अब इसको आगे देखते हैं। अब इसका एक थोड़ा सा कैलकुलेशन करेंगे, ठीक है। बहुत आसान कैलकुलेशन है, केस टू ही है, केस टू ही है। मैं फिर से बना रहा हूँ एक कैटायन, कैटायन इस तरीके से बना दिया सेंटर में, और एनाइंस मैंने इसके लगा दिए, एक ऐसे, एक ऐसे और एक ऐसे, मान लो क्या दिक्कत है, ठीक है ना। अच्छा, अब ध्यान से देखना, ये जो कैटायन है आपका, कैटायन, ये कैटायन है और ये आपका एनायन है। कैटायन का जो रेडियस है, सेंटर से कॉर्नर तक की डिस्टेंस जितनी रेडियस है, इसको स्मॉल आर से शो करेंगे। एंड जो एनायन का रेडियस है सेंटर से बाहर तक का, इसको कैपिटल आर से डिनोट करेंगे। यानी कि small R is, small R क्या है, cationic radius, capital R is anionic radius. लिखते चलो साथ साथ, समझ में आ रहा है क्या किया मैंने? एक कैटायन का रेडियस स्मॉल आर और एनायन का रेडियस कैपिटल आर। अब मैं कुछ करूँगा यहाँ पर, रिलेशन फाइंड करने की कोशिश करूँगा। ग्रीन कलर यूज़ करते हैं, ठीक है। अब एक चीज़ देखो, अगर मैं इन सभी रेड वाले एटम्स यानी कि ये एनाइंस, एनाइंस के अगर सेंटर को मैं ज्वाइन कर दूँ, इसको जूम कर लेते हैं थोड़ा सा, यस, ठीक है, यहाँ पर फोकस करना, ये अगर सारे सेंटर्स को मैं ज्वाइन कर दूं तो मुझे एक काइंड ऑफ ट्रायंगल मिल जाएगा। काइंड ऑफ ट्रायंगल, ट्रायंगल को अगर मैं ज्वाइन कर दूं तो इस तरीके से ज्वाइन हो जाएंगे। समझ में आ रहा है? सिंपल है, कोई इशू नहीं है इसमें, ट्रायंगल की तरह ज्वाइन हो गया। अच्छा, इसलिए ट्राइगोनल भी बोलते थे इसको। ओके, अब देखो आपको क्या देखना है यहाँ पर, रेडियस। यहाँ पर आपको रेडियस देखनी है। तो रेड वाली, जो रेड वाला जो आपका ये है, ये इसको क्या बोलते हैं, एनाइन। ये है आपका एनाइन और ये है आपका कैटायन। एनाइन की रेडियस कितनी थी, आर, कैपिटल आर, ठीक है। तो मैंने उसको ड्रॉ किया इस तरीके से, यहाँ से यहाँ, ये येलो कलर से मैंने शो किया, this will be my capital R. बात समझ में आ रही है? This will be my, this will be my capital R. और ये जो वाइट वाला, इसकी ये कैटाइन है, कैटाइन का भी तो रेडियस था, तो कैटाइन का रेडियस मान लो मैं, हम्म, रेड, रेड तो हो गया, कलर सी ख़त्म हो गया इसमें, ब्लू से बना देते हैं। कैटाइन का रेडियस मैं बना दिखाता हूँ आपको, इससे यहाँ से यहाँ तक, ठीक है। कैटाइन का रेडियस कितना आ रहा है? कैटाइन का रेडियस आ रहा है आपका स्मॉल are. तो आप खुद सोचो, ये ओवरऑल डिस्टेंस ट्राइंगल के सेंटर, ट्राइंगल के सेंटर से लेकर इस एक एटम के सेंटर तक की जो ओवरऑल डिस्टेंस है ये कितनी आ रही है? ये डिस्टेंस आ रही है आपकी, देखो ध्यान से, ये वाली डिस्टेंस कितनी आ रही है, आर प्लस आर, ठीक है। ये आपको डिस्टेंस मिल गई आर प्लस आर। तो आपने क्या किया, इसको ड्रॉ कर लिया यहाँ पर, ऐसे बाहर निकाल के ड्रॉ कर लिया। This distance is my capital R plus small R, ठीक है। इसको थोड़ा बड़ा बना देता हूँ। This is my capital R plus small R. ये कंसेप्ट क्लियर है? ये लाइन मैंने यही वाली जो अभी मैंने येलो और ब्लू से बनाया था, इसको उठा के यहाँ डाल दिया, ठीक है। अच्छा एक चीज़ और देखो, ये एक इक्विलेटरल ट्राइंगल है। क्या है ये? एक इक्विलेटरल ट्राइंगल है, ठीक है। अगर इक्विलेटरल ट्राइंगल है तो इसमें जो एंगल होगा, ये वाला एंगल, ये कितना होगा? 60 डिग्री। अब इक्विलेटरल ट्राइंगल के सेंटर पे, इक्विलेटरल ट्राइंगल के सेंटर से अगर किसी वर्टेक्स से लाइन ज्वाइन करोगे तो वो इस कॉर्नर के एंगल को बाइसेक्ट कर देता है। बाइसेक्ट करने का मतलब ये हुआ कि वो यहाँ पर जो एंगल बनाएगा, यानी कि इसको ऐसे शो कर दो, मान लो इस तरीके से, यानी कि ये जो एंगल बनेगा आपका, ये जो आपका एंगल बन के आएगा, this, this will be 30 degrees. ये चीज़ समझ में आ रही है? ध्यान से देखना, बहुत आसान डेरिवेशन है, कोई डिफिकल्टी नहीं होनी चाहिए इसमें। कैटाइन लिए, एनाइन लिए। अब एनाइन का रेडियस कैपिटल आर, कैटाइन का रेडियस स्मॉल आर, दोनों की कनेक्टिंग लाइन को ऐसे बाहर निकाल के बना दिया। आप कर क्या रहे हो, ये जो एक ट्राइंगल सा बन रहा है, ये, ये और ये, देखो येलो से जो मैंने बनाया है ये, इसको मैं शेड कर रहा हूँ। इस वाले ट्राइंगल को उठा के बाहर लेकर आ रहे हो, आपने ये शेड मैंने किया अभी ट्रायंगल, इस ट्रायंगल को उठा के आप बाहर लेकर आ रहे हो, बाहर बना रहे हो। इसमें जो ये साइड की जो रेडियस थी या साइड थी हाइपोटेन्यूज जिसे कहोगे, वो थी कैपिटल आर प्लस आर, ठीक है। अच्छा, हाइपोटेन्यूज बना दिया, एंगल आपको मिल गया थर्टी डिग्री, कोई दिक्कत नहीं। अच्छा, अब सोच के देखो नीचे बेस, बेस मतलब ये, ये कितना होगा, ये बेस उतना ही है जितना कि ये इस एनाइन का रेडियस था, यानी कि इसके लिए हो जाएगी आर, यानी कि नीचे आ जाएगा आपका आर। समझो बात को, ये आर हो गया, ये आर प्लस आर हो गया, ठीक है। और ऐसी समझने के लिए इसको मान लो मैंने नीचे ऐसे गिरा दिया, थोड़ा सा और एक्सटेंड कर लेते हैं, ऐसे कर दिया, ठीक है। अब ध्यान से देखो यहाँ पर क्या बन रहा है, ये एंगल थर्टी डिग्री आ गया आपके पास, ये आपको हाइपोटेन्यूज मिल गई, this is your hypotenuse and this is your base. इतना कंसेप्ट क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पर आप लगा दो ट्रिग्नोमेट्री, सिंपल सी। क्या आपको पता है कि base, base over hypotenuse, base over hypotenuse is equals to cos theta, ये नॉलेज है, सबको पता है। Base upon hypotenuse is equals to cos theta, ये आप सबको पता है, ठीक है। कॉस थीटा, थीटा यहाँ दे रखा है थर्टी डिग्रीज, बेस आपको क्या दे रखा है आर, हाइपोटेन्यूज कितने रखा है आर प्लस आर, तो यहाँ से इक्वेशन आ जाएगी आपकी R over R plus small R equals to cos thirty. इसको लिख लो पहले, ये रिलेशन आ गया तो बहुत आसान हो जाएगा सब। आप अच्छे से डायग्राम को देखो और समझो डायग्राम से ये कैसे बनाया गया है, ठीक है। आसान है। Hypotenuse R plus R, base single R, theta आपने थर्टी निकाल लिया, ओवरऑल सिक्सटी होता है। जब भी आप वर्टेक्स से सेंट्रॉइड को कनेक्ट करते हो तो जो लाइन होती है वो बाइसेक्ट कर देती है एंगल को, सिक्सटी को थर्टी बना देगा। थर्टी आ गया, फिर आपने उसमें ट्रिग्नोमेट्री लगाई इस तरीके से। आपको एक तरीके से रिलेशन निकालना है आर और स्मॉल आर के बीच में, यही तो काम है। आप कर क्या रहे हो, आप एक Radius Ratio निकाल रहे हो। Radius Ratio असलियत में क्या था याद करो, cationic radius over anionic radius. आपको ये रेशियो निकालना है, तो वही आपको जहाँ से ट्रिक लगा के सॉल्व करने वाले हो। इसको ढंग से लिख लो, फिर आगे बढ़ता हूँ।
ठीक है, इतना पार्ट समझ में आ गया, कोई दिक्कत नहीं। चलो इसके बाद आप क्या करोगे, अब सारा काम वैल्यूज डालने का और शिफ्टिंग का है। कॉस थर्टी की वैल्यू आपको पता है कितनी होती है, कॉस थर्टी की वैल्यू कितनी होती है, रूट थ्री बाई टू। और आर को एक तरफ रहने दो, जो नीचे डिवीज़न में capital R plus small R है उसको राइट साइड भेज दो, तो ये हो जाएगा root three by two times R plus R. ठीक है, अब क्या करो, कैपिटल आर वाले टर्म को लेफ्ट हैंड साइड ले आओ, तो ये हो जाएगा R minus under root three by two R equals to small R. Clear है, कोई दिक्कत नहीं। ये आ गया आपका। तब सोच के देखो क्या करना है, यहाँ से आर कॉमन ले लोगे, कैपिटल आर कॉमन लो तो ये आ जाएगा one minus root three by two equals to R. यहाँ से आपको निकल आएगा स्मॉल आर अपॉन आर, तो small R upon capital R will be equals to one minus root three by two. यहाँ से आप small R over capital R की वैल्यू निकाल सकते हो, ये वैल्यू आ जाएगी, सॉल्व कर लेना इसको, वैल्यू आएगी zero point one five five. ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान से लिख लो और समझ लो। सिंपल सी डेरिवेशन है, कुछ नहीं किया मैंने, बस एक ट्रिग्नोमेट्री लगाई है, कॉस थर्टी की वैल्यू डाली है और small R upon capital R निकाल लिया। तो यहाँ से मुझे मिल गया Radius Ratio, Radius Ratio की वैल्यू मिल गई। क-, किसके लिए मिली है ये? ये वैल्यू मिली है मुझे ट्राइगोनल वॉइड, वॉइड के लिए, यानी कि ट्राई, ट्रायंगुलर वॉइड जो था ना, ट्रायंगुलर वॉइड या ट्राइगोनल वॉइड, एक ही बात है। इनकी आर की वैल्यू मिल गई मुझे पॉइंट वन फाइव फाइव। अब समझना, ये एक क्रिटिकल वैल्यू है, मैंने बताया था एक क्रिटिकल सिचुएशन है एक्सट्रीम केस के लिए, यानी कि असलियत में ट्राइगोनल वॉइड की जो Radius Ratio होगा वो कोई फिक्स वैल्यू नहीं होगी, वो रेंज में लाई करेगा। पहले इसको लिख लो फिर मैं समझाता हूँ, इसको नेक्स्ट पेज पे आना पड़ेगा फिर। इसको अच्छे से लिख लो, आई होप लिख लिया होगा, नहीं तो पॉज करके लिख लेना आराम से, ठीक है ना। हाँ, अब देखो आपके पास कितने टाइप के वॉइड्स होंगे। अगर मैं बता आपसे डिस्कस करूँ इस चीज़ को कि एनायन एंड कैटायन का इंटरेक्शन हो रहा है जिसकी वजह से आपके पास कुछ बनेंगे स्ट्रक्चर्स, यानी कि वॉइड्स बनेंगे, ठीक है।
ठीक है। अच्छा, अब आप क्या कर रहे हो, एनाइंस एंड कैटाइंस, और आपको बताना है इनका रेंज। रेंज किसका है, ऑफ Radius Ratios का, ठीक है। आपने पहला एनाइन कैटाइन लिया लीनियर, पहला केस था लीनियर वाला, ठीक है। इसकी वैल्यू मैंने नहीं बताई अभी, ध्यान से देखना, तो अभी इसको रुक जाओ। सेकंड मैंने क्या बताया, ट्रायंगुलर, ट्रायंगुलर ये बताया, ट्रायंगुलर वॉइड। अच्छा, ट्रायंगुलर वॉइड में कितने एटम्स होंगे, थ्री, या थ्री कॉन्स्टिट्यूटिंग पार्टिकल्स या कोऑर्डिनेशन नंबर थ्री। अच्छा, इसकी वैल्यू आर आर की आई, आर आर की वैल्यू, जो इसकी वैल्यू होती है that comes out to be greater और इक्वल टू zero point one five five. ऐसे याद रखना है आपको, सिर्फ एक ही का डेरिवेशन याद करना है, आपको हर एक टाइप के वर्ड्स का डेरिवेशन नहीं याद करना है, आपको वैल्यूज़ एंड रेंज पता होना चाहिए, ठीक है। ट्रायंगुलर वॉइड्स का रेंज आएगा पॉइंट वन फाइव फाइव से लेकर कुछ तक। तो लीनियर वाला जो होगा उसका Radius Ratio ज़ीरो से बड़ा आएगा और पॉइंट वन फाइव फाइव तक जाएगा जाएगा। तो पॉइंट वन फाइव फाइव तक जब Radius Ratio होगा तब आपको लीनियर स्ट्रक्चर मिलेगा। जैसे ही Radius Ratio की वैल्यू पॉइंट वन फाइव फाइव से ज़्यादा हो जाएगी और जाएगी टिल ज़ीरो पॉइंट टू टू फाइव तक, डिराइव नहीं करना आपको, डिराइव सिर्फ इतना वाला ही करना था समझने के लिए। अगर आपकी रेडियस वैल्यू पॉइंट वन फाइव फाइव से बड़ी है और ज़ीरो पॉइंट टू टू फाइव तक आ रही है तो वो ट्रायंगुलर वॉइड में आएगा। थर्ड केस होता है, आप सोचा अगर मैं कैटाइन का साइज़ पहले बहुत छोटा था जिसकी वजह से सिर्फ दो ही अटैच हो पा रहे थे, मैंने थोड़ा सा कैटाइन बड़ा किया तो मैंने देखा कि भाई तीन एनाइंस अटैच हो गए। अगर मैं कैटाइन को और थोड़ा बड़ा कर दूँ तो आप देखोगे कि आराम से चार एनाइन भी अटैच हो पा रहे हैं। तो चार का जो केस होता है उसको बोलते हैं टेट्राहीड्रल, जो हम पढ़ चुके हैं पहले, ठीक है, टेट्राहीड्रल वॉइड। यहाँ पर चार एटम्स होते हैं। इसकी वैल्यू याद कर लो, इसका जो Radius Ratio होता है उसकी वैल्यू ग्रेटर देन इक्वल आएगी जो पुराने वाले की लास्ट वैल्यू थी, यानी कि ज़ीरो पॉइंट टू टू फाइव, और जाएगी टिल अंडर रूट टू तक, या अंडर टू मत करो, ज़ीरो पॉइंट फोर वन फोर ऐसे करो, ठीक है ना। अच्छा, इसके बाद फोर्थ आपका होता है octahedral, octahedral void. Octahedral void में कितने एटम्स होंगे, सिक्स, ठीक है। और इसकी जो वैल्यू होती है Radius Ratio की, that is equal to greater than zero point four one four, last वाली की वैल्यू को कॉपी कर देते हैं, and it goes up to zero point seven three two, ठीक है, ये सब याद करना है। याद इन द सेंस आपको पता होना चाहिए। ट्रायंगुलर वॉइड तो आपको अभी निकलवाए हो तो याद करने करने, बाकी से भी आपको दिमाग में होने चाहिए। डायरेक्टली एडवांस में इसके बेस में क्वेश्चन आया है तो करना पड़ेगा, ठीक है। मेंस में नहीं आया सो बट एडवांस में आ चुका है। चलो फिफ्थ है आपका बॉडी सेंटर्ड, यानी कि अगर बॉडी सेंटर्ड आपका लेटेस्ट टाइप का बन रहा है, उसके अंदर का वॉइड है, तो उसके अंदर जो मतलब ये इस टाइप का स्ट्रक्चर है तो इसमें टोटल एटम्स होते हैं एट, ठीक है। और इसका जो Radius Ratio होगा that will be greater than और equal to zero point seven three two and this will be lesser than one. One तक की स्टडी करते हैं आप, ठीक है। इसको अच्छे से लिख लो, ये टेबल बहुत इंपॉर्टेंट है, ये वैल्यूज आपके काम आएंगे आगे तक। आपको इसमें डेराइव से एक ही चीज़ करनी थी, ट्रायंगुलर वॉइड वाला, ठीक है, वो डेरिवेशन मैंने करवा दिया, इतना ही है। Radius Ratio आपको इतना ही पढ़ना है, ठीक है। इसके बाद हम लोग कुछ क्वेश्चंस करते हैं। ये था आज का थ्योरेटिकल पार्ट, अब क्वेश्चंस करेंगे। क्वेश्चंस आसान आसान से हैं, आपको लाइन से मेरे संग करने हैं। आई होप ये वाला पॉइंट आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। पुरानी क्लासेस करनी बहुत ज़रूरी, नहीं तो ये चीज़ समझ में नहीं आएगी। पुरानी क्लासेस को अच्छे से पढ़ो, प्रॉब्लम आती है मुझसे पूछो, ताकि मैं एक और लेक्चर पढ़ा सकूं जिसमें आपको सिर्फ प्रॉब्लम डिस्कस कर सकूं, ठीक है। तो जिन जिन टॉपिक्स में आपका प्रॉब्लम है आप मुझे टॉपिक व्हाट्सएप पे बता देना, मैं कल ले लूँगा। कल आपका सैटरडे है, राइट? तो कल का तो प्लान ये रहेगा आपका कि एक मिनट, हाँ, तो कल का प्लान आपका ये रहेगा कि कल तो आपका टेस्ट लूँगा मैं, ठीक है। और टेस्ट आपका रहेगा सॉल्यूशंस चैप्टर का, सॉल्यूशंस कंप्लीट आपका एक टेस्ट होगा। वो टेस्ट सब्जेक्टिव भी हो सकता है and objective, let's make it combined, objective plus subjective, ठीक है। एंड उसके बाद एक और टेस्ट लूँगा जो कि प्योरली आपका IIT मेंस के लिए होगा टेस्ट, सॉल्यूशन चैप्टर से ऑब्जेक्टिव ही ऑब्जेक्टिव होंगे। तभी उसके तीन टेस्ट होने बाकी हैं और फिर एक और टेस्ट होगा एडवांस लेवल का, ठीक है। एंड प्लस, प्लस आपका, आपका जो होमवर्क रहेगा ये कि SOLID STATE को अच्छे से पढ़ना है, ठीक है। यानी कि परसों संडे को SOLID STATE में जितना मैंने पढ़ा दिया है उससे आपका टेस्ट होगा एक। तो काफ़ी सारे, क्योंकि आप काफ़ी सारे टॉपिक्स आपने पढ़ लिए हैं, आपका सॉल्यूशंस फिनिश हो गया है, SOLID STATE बहुत ज़्यादा फिनिश हो गया, आप टेंशन मत लो। जितना पढ़ लिया है आपने SOLID STATE में उससे रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चन अच्छे अच्छे बनते हैं, अभी हम डिस्कस करते हैं। इसका टेस्ट भी आपका होगा, ठीक है। आप पढ़ाई साथ साथ करते चलो तो कोई दिक्कत नहीं है कि बहुत जल्दी सिलेबस ख़त्म हो जाएगा आपका। चलो ये लिख लिया होगा आपने। अब आते हैं नेक्स्ट उसमें क्वेश्चंस में।
ठीक है, पहला क्वेश्चन, क्वेश्चन वन, क्वेश्चन ये, ये है कि द कोऑर्डिनेशन, द कोऑर्डिनेशन, ये आप लोग खुद करो, बहुत आसान है, क्लास में करवाया मैंने। Coordination number of a metal crystallizing in a hexagonal closed packed structure is A12, B4, C8, D6. ये बताओ, मैंने आपको बताया था हेक्सागोनल क्लोज्ड पैकिंग के अंदर कोऑर्डिनेशन नंबर कितना होता है, आपको ये बताना है। जल्दी से मुझे इसका आंसर बताओ, ऐसे ही बताओ, एक मिनट भी नहीं लगना चाहिए इसमें, ये कंसेप्ट दिमाग में होना चाहिए। जल्दी से आंसर बताओ मुझे इसका। What is the right answer? What will the will be the coordination number in a hexagonal closed packed structure? Hint के लिए बता देता हूँ एक बार। हाँ ठीक है, निरख आपका सही है। हिंट के लिए आपको एक बार आइडिया दे देता हूँ। हेक्सागोनल क्लोज पैक स्ट्रक्चर कैसा होता है? हेक्सागोनल क्लोज पैक स्ट्रक्चर आपको बनाना है तो इट विल बी लाइक एक यहाँ स्ट्रेट स्ट्रेट लाइन से बना देते हैं डायरेक्ट। रुको, इसमें तो ऑप्शन है तो बन जाएगा। ठीक है, आप ऐसे लोगे, देन ऐसे, यस 12 सही आंसर सबका।
इस तरीके से आपका हेक्सागोनल क्लोज पैकिंग बनती थी, ये पढ़ा चुका हूँ मैं आपको, ठीक है। अच्छा, और पीछे भी लाइनें होंगी इसकी, ठीक है। पीछे की लाइनों को मैं येलो से दिखा देता हूँ, इस तरीके से होगा, कंफ्यूज मत होना इसमें। अब इसमें मेन बात क्या होती है कि जो एटम्स होते हैं वो कॉर्नर पे होते हैं। ओके, एक एटम जैसे यहाँ पर होगा, ठीक है, और एक एटम इसका यहाँ पर होगा, ये तो हाईलाइटर है, एक एटम इसका यहाँ पर होगा, एक एटम इसका यहाँ, एक एटम इसका यहाँ, यहाँ, मतलब कि सारे कॉर्नर्स पे बारी बारी होता जाएगा एटम, ठीक है। बैकग्राउंड नॉर्मल, इसको ज्वाइन नहीं किया, ये समझ में आ गया होगा आपको, ठीक है। ये भी ऐसे ज्वाइन होगा, ठीक है। अब समझने वाली बात क्या है, हेक्सागोनल क्लोज पैकिंग स्ट्रक्चर में जो एटम होता है फेस पे भी होता है, इस वाले फेस पे, और एक नीचे वाले फेस पे होगा, ठीक है। अच्छा, और सेंटर में, बॉडी के सेंटर में तीन एटम्स और होते हैं इस तरीके से, इस तरीके से आपका हेक्सागोनल, हाँ आदत मैं बता रहा हूँ, देखो अभी इस तरीके से होता है, ठीक है। अच्छा, और मैंने कल आपको बताया था एक चीज़ कि ये जो एक, this is one lattice, this is one lattice, एक लैटिस है ये। अगर ये एक लैटिस है दैट मीन्स इसके ऊपर भी एज इट इज़ एक और लैटिस होगा, लेफ्ट साइड भी राइट, चारों तरफ बहुत सारे ऐसे लैटिसेस होंगे। अब कोऑर्डिनेशन नंबर देखने के लिए मैं क्या करता हूँ, किसी एक एटम को उठाता हूँ। मैंने एटम उठाया फेस वाला, ठीक है, ये वाला रेड कलर कर दिया इसको मैंने, फेस वाला एटम उठाया। अब मुझे देखना है इसके चारों तरफ कौन कौन से एटम्स हैं। तो मैंने देखा इसके बगल में ऑलरेडी पहले से छः एटम्स लगे हुए हैं, दिख रहा है छः एटम्स। इसके नीचे भी देखो तीन एटम्स हैं, एक दो तीन नीचे, और ऐसे ही लैटिस ऊपर भी एक होगा, ऊपर की तरफ भी, और वहाँ पर भी ऐसे तीन एटम्स और होंगे, जैसे इसके नीचे तीन एटम, इसके ऊपर भी तीन एटम्स और होंगे यहाँ पर कहीं ऐसे। तो ये उनके संग भी कोऑर्डिनेशन में आएगा। एक तरीके से एक ये सेंटर एटम, ये सेंटर एटम इस तरीके से है, इसके इधर एक दो तीन चार पाँच छः एटम्स हैं, तीन ऊपर हैं और तीन नीचे हैं। तो इस एटम के सराउंडिंग में टोटल six plus three plus three यानी कि टोटल 12 एटम्स प्रेजेंट है। इसलिए हेक्सागोनल क्लोज पैकिंग स्ट्रक्चर के अंदर एटम्स का जो कोऑर्डिनेशन नंबर होता है inside the unit cell, coordination number जो होता है that comes out to be 12, ठीक है।
चलो सबको समझ में आ गया होगा ये। जिसका आंसर सही था वेरी गुड, इसको अच्छे से बना के समझ भी लो और लिख भी लो। आपके एग्ज़ाम में खासतौर से बोर्ड्स में ऑब्जेक्टिव नहीं आएगा इसे, आपको वहाँ एक्सप्लेन करना पड़ेगा, तो उसको लिख भी लो। ऑब्जेक्टिव में तो आपको याद होना ही चाहिए। चलो ये था आपका क्वेश्चन वन। क्वेश्चन टू ट्राई करते हैं, ये काफ़ी इंटरेस्टिंग है, ये आप लोग मुझे खुद करके दिखाओगे, ठीक है। क्वेश्चन जो टू है ये आपके कंपटीशन में आ चुका है, इंटरेस्टिंग है। चलो ऐसा क्वेश्चन मैं कल एक करवा चुका हूँ, तो आप लोग कर लोगे। Atoms of element B form HCP, hexagonal closed packed, ठीक है, HCP lattice, and those of element A occupy two-third two-third of tetrahedral voids. आपको निकालना क्या है? The formula of compound is, option A दे रखा था इसमें A four B three, option B दे रखा था A B two, option C दे रखा है A B three and option D दे रखा है ए बी। बताओ, ये आप लोग खुद करो, मैं पढ़ा चुका हूँ कल ये वाला क्वेश्चन, इसी टाइप का था सेम। इसका आंसर बताओ मुझे, एकदम ये लॉजिकल क्वेश्चन है, आराम से कर लोगे, ट्राई करो। ट्राई किया?
मैं इसका हिंट देता जाता हूँ आपको। क्वेश्चन क्या है? Atom of element B form H C P lattice. मतलब एच सी पी लैटिस मतलब हेक्सागोनल क्लोज पैक लैटिस है, ठीक है। मतलब वो जो मेन स्ट्रक्चर लैटिस है, लैटिस के जो कॉन्स्टिट्यूटिंग पार्टिकल्स हैं वो कौन है? B. So B is my constituting particle. And A क्या है? जो वॉइड इकट्ठा करता है, वॉइड में बैठा रहता है, ठीक है। यानी कि A is like a cation and B is my anion. ये इतने बात समझ में आ गई? हाँ निरख, ठीक है। तो आपको फॉर्मूला बनाना है इनके बीच में। आपको पता है अच्छे से कि पहले कैटायन लिखते हैं देन एनायन लिखते हैं फॉर्मूले के अंदर, ठीक है। हाँ अच्छा, आपका भी ठीक है। तो करते कैसे हैं इसको, इन क्वेश्चंस को? पहले कैटायन देखो, कैटायन कौन है? ए। एनायन कौन है? बी, ठीक है। अब आपको पहले बताना है कि बी की क्वांटिटी कितनी होगी। मैंने कल बताया था जो एनायन की क्वांटिटी होगी, एनायन की जो क्वांटिटी या फिर एनायन के नंबर ऑफ एटम्स, वो बराबर होते हैं रैंक ऑफ यूनिट सेल के, ठीक है। इस हेक्सागोनल क्लोज पैकिंग का यूनिट सेल का जो रैंक होती थी वो होती थी सिक्स, ये मैंने करवाया क्लास में, ठीक है। एच सी पी का मैंने पूरा अलग से निकलवाया था, इसलिए मैंने वो टॉपिक अलग से करवाया था पूरा। तो आपका रैंक हो जाएगा सिक्स, यानी कि बी की क्वांटिटी कितनी प्रेजेंट है आपके पास? सिक्स। तो आप इसको लिख लो सिक्स प्रेजेंट, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं इसमें। इतना समझ में आ रहा है? बी कितना प्रेजेंट है? सिक्स। ए क्या है? कैटायन। जो कैटायन होता है ये वॉइड्स कवर करता है। यहाँ पर कौन सा वॉइड प्रेजेंट है? देखो टेट्राहीड्रल वॉइड। मैंने कल बताया था कि अगर रैंक Z होगी तो टेट्राहीड्रल वॉइड की वैल्यू कितनी हो जाती है? टू टाइम्स ऑफ Z, ठीक है। तो यहाँ पर टोटल कितने वॉइड्स हो जाएंगे? रैंक कितनी है? सिक्स। टोटल वॉइड्स कितने हो जाएंगे? टू टाइम्स सिक्स, मतलब कि टू टाइम्स सिक्स यानी कि ट्वेल्व। ट्वेल्व वॉइड्स हो गए। और उन ट्वेल्व में से कितना परसेंट कवर्ड है? टू थर्ड, यानी कि बी, बी जो है, यानी कि ए जो है, ए सिर्फ टू थर्ड कवर कर रहा है टेट्राहीड्रल वॉइड का। टोटल टेट्राहीड्रल वॉइड कितने हैं? बारह, उसका टू थर्ड कवर कर रहा है बस। तो this into two three, this will give me, this will give me total amount of cations. तो ये आ जाएगा एट।
तो यहाँ से बी की वैल्यू आ गई सिक्स, कैटायन की वैल्यू आ गई एट। फॉर्मूला बन गया आपका A eight B six. Simplify कर दो, टू से डिवाइड कर दो, ए फोर बी थ्री। इससे ज़्यादा सिंप्लीफाई नहीं हो सकता, दिस इज़ द आंसर। तो ये आपका ऑप्शन ए है। आसान था, कोई दिक्कत नहीं थी, ठीक है। अब मैं एक क्वेश्चन करवा रहा हूँ IIT एडवांस का, ठीक है। देन क्लास को रैप अप करेंगे, फिर कल कोशिश करूँगा मैं बाकी क्वेश्चन डिस्कस करूँगा, तो कल तो टेस्ट आपका है ही, और परसों भी कुछ करेंगे ऐसे ही इंपॉर्टेंट। चलो क्वेश्चन थ्री देखना, ठीक है। ये आपका IIT एडवांस का क्वेश्चन है। सिर्फ इस क्वेश्चन की वजह से आपने अभी Radius Ratio वो सब इंपॉर्टेंट चीज़ें पढ़ी थी, ऐसे क्वेश्चन आपके पास आते हैं। क्वेश्चन था the arrangement of X ions, X negative ions मतलब ए एनायन है, around a positive ion in solid AX is given in the figure. एक फिगर दे रखा है, उसमें इसका स्ट्रक्चर टाइप का बना रखा है, ठीक है। If radius of X negative यानी कि anion is 250 picometers, so find the radius of a positive. और जो डायग्राम बनाया था क्वेश्चन में वो कुछ ऐसा था कि ये हम लोग क्लास में पहले ही बना चुके हैं, ठीक है। और इसके पीछे एक है तो बाकी पोर्शन छुप जाएगा, पीछे भी दो तीन स्फीयर्स हैं इस तरीके से, लेकिन वो छुप गए इसलिए दिख नहीं रहा है, ठीक है। और सेंटर में ये जो पार्ट है, ये, ये जो वॉइड बन रहा है, इसको मैंने येलो से शो किया है, दिस इज माई वॉइड। और ये जो वॉइड है इसको फिल कर रहा है कौन, ए पॉजिटिव, ठीक है, A metre and D 57 picometre. इसका आंसर बताओ। ये आपका जे एडवांस में आया था, ईयर है 2013, इसको चेक कर लेना आप लोग एक बार, ये वाला करके तो बहुत सिंपल है। अगर आपने वाला पार्ट अभी जो आज पढ़ाया उन्हें पढ़ लिया तो एक लाइन का क्वेश्चन है ये बस।
किसी का आंसर आया? जो टेबल बनवाई थी मैंने उस पर ध्यान दो। कुछ देर पहले मैंने एक टेबल बनवाई थी, ये वाली। अब पहले तो आइडेंटिफाई करो वॉइड कौन सा है। ओके अंश, पहले तो आइडेंटिफाई करो इसका वॉइड कौन सा है। सॉल्यूशन में छः एटम से मिलकर जो वॉइड बनता है उसको बोलते हैं ऑक्टाहीड्रल वॉइड। क्या बोलते हैं उसको? ऑक्टाहीड्रल वॉइड। ठीक है, ओके, देखते हैं अभी आंसर। ऑक्टाहीड्रल वॉइड की वैल्यू कितनी थी टेबल में, कितनी बनाई थी हमने, या ये हम यूज़ करेंगे ये क्रिटिकल वैल्यू। सबसे पहले इनिशियल वैल्यू यूज़ करते हैं 0.414, ठीक है। तो ऑक्टाहेड्रल इसकी वैल्यू आपकी यूज़ करोगे आर आर की 0.414। अच्छा, आर आर का मतलब क्या होता है? कैटायनिक रेडियस। कैटायनिक रेडियस कौन है इसमें? ए पॉजिटिव, और एनायनिक रेडियस है X negative. This is equals to 0.414। सबसे अच्छी बात, आपको रेडियस ऑफ एनायन दे रखा है, कितना दे रखा है? 240। तो यहाँ से डाल दोगे R A positive equals to 0.414 into radius of X negative. This will zero point one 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 four, zero point four one four multiplied by two fifty picometers. इसको सॉल्व करोगे तो आपका आंसर आएगा 104 पिकोमीटर्स। ठीक है, इसलिए इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा? ए। यस, हाँ ठीक है, सबका आंसर सही आया। तो कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए। अब जैसे ऐसे ही क्वेश्चन मैं फ्रेम कर सकता हूँ टेट्राहेड्रल के लिए, ठीक है ना, बीसीसी के लिए बना सकता हूँ। तो वो वाली टेबल आपके दिमाग में अगर है, सोच के देखो आपने सब कुछ पढ़ रखा है लेकिन आपको वैल्यू नहीं पता है, तो आपका ये बेफालतू में क्वेश्चन छूट जाएगा। तो वैल्यूज़ याद करनी पड़ सकती हैं, तो यहाँ पर वैल्यूज़ याद कर लो, ठीक है। हाँ, 103 आ रहा है तो अप्रॉक्सीमेटली देख लो 104 के आसपास है, ठीक है। यस, पिकोमीटर, फाइन। तो आज की क्लास यहाँ ख़त्म करते हैं। अगर आपको कोई इशू हो, सब कुछ समझ में आ गया आज की क्लास में, कोई इशू तो बता दो।
देन कल आपका टेस्ट है, कल सैटरडे है, एज यूजुअल आपका कल टेस्ट होगा। कल के टेस्ट में मैं पहले ही बता रहा हूँ, दो टेस्ट हैं। पहला टेस्ट आपका सोल्यूशन से रिगार्डिंग होगा, मैं कोशिश करूँगा वो आपका ऑब्जेक्टिव रहे, ऑब्जेक्टिव ही होगा। दूसरा टेस्ट आपका SOLID STATE से रिलेटेड है, सब्जेक्टिव। अच्छे से पढ़ लो, संडे को फिर क्लास में पढ़ेंगे हम लोग, संडे को मैं आपको उसमें पढ़ाऊँगा, ठीक है। और बस अभी इसको ख़त्म करते हैं फिर। ऑल राइट।